हाँ जी तो आज हमारे पास में FZS V4 गिने चुने कमेंट आते हैं उनमें से इस बाइक के बारे में काफी ज्यादा कमेंट्स आ रहे थे वह या इस बाइक का वीडियो वना हूँ तो आज हमारे पास में ये बाइक है इसके अंदर कौन से कलर्स आते हैं ओन रोल प्राइस क्य करती है उन सब चीजों की अपन डीटेल में बात करने वाले हैं चलिए तो सब सब पहले में आपको थोड़ी से यहां पर जगह है उसके अंदर ही एक चारों तरप से वाकरांड वह दिखा देता हूं बाइक कैसी दिखती है और यह रेड कलर है पैंट फिनिश काफी ज़्य चाइद आपको अलग सा लग रहा है बट यह काफे ज्यादा अच्छा क लग रहा है थोड़ा ग्रेश एक काफे बढ़िया लग रहे है आपको कौन अच्छा लगता यह बताए इस वाले हैं और रेड वाले के अंदर आपको गोलडन कलर के बसांगए बहुत ज्यादा अच स्टार्टिंग से बात करते हैं क्या सारी चीज़े हैं सबसे पहले आपको नेकेड डिजाइन मिलता है यहां फे वर्जन 3 के अंदर जो सामने का हेडलाइट का जो डिजाइन था काफी लोगों को नहीं पसंद आया था बट यह काफी यह अच्छा लग रहा थोड़ा कुछ सेंटर के अंदर रहता है तो सिमेट्रिक काफ़ ज़्यादा बढ़िया बनती है जेल वाला आपको यहां पर देखनों को मिलता है इंडिकेटर आपको यहां पर LED के अंदर मिलता है हजार लाइट को आप्शन आपको इस में नहीं मिलता है और यह सामने आपको यह सस् हो जाएगा और यहां पर इस टाइम पर टायर इसकंदर इस्तमाल किये गए हैं और हंड्रेड शक्षन के टायर है हंड्रेड एटी सेवंटीन इंचेज के वील्स है बहुत ज्यादा सुन्दर लगते हैं क्या ही बढ़िया लगते हैं मलब कॉंट्रास्ट निकल के आता बढ है क्योंकि ब्लैक और गॉल्डन का अब मैं यहां पर देखूंगा तो यह कुछ आपको चीजे एक्सपोजड दिखने वाली है यह क्रोम पूरी बाइक के अंदर सिर्व आपको यहां पर इस्तमाल मिलता ज्यादा क्रोम का भरपूर इस्तमाल नहीं किया बहुत ही सटल है अ आमा का जहल वाला स्टीकर यह भी काफी अच्छा लग रहा है उपर की तरफ आप लाइट देख पार हो इस तरफ इसकारण इसके जो अंदर टींट से वह अच्छे से दिख रहे हैं काफी शाइनी है और इधर आप देखोगे तो यह आपको 149 CC का इंजन मिल जाता है अपन के हिसाब से काफी ज्यादा कम है यह मैं भी बोलूगा आपको भी लग रहा होगा बट खास बात यहने का इस बाइक का जो वेट आता है यह 130-136 किलो है तो पावर टू वेट रेश्यो बढ़िया होने के कारण यह इतना जो पावर आपको कम दिख रहा है यह डिलिवरी कावल है एंजिन झाल वो दिख जाता है और पीनिश है यह कि इनलिख लग भ स्थ पिर यह जो पेडल है यह कुछ ऐसा है काफी बड़ा है और रबर आज ट्रीटमेंट आपको यहां मिल जाता है पीछे के तरफ आपको फुट पाइगा यह कुछ ऐसा है टेक्टाइल फीडबेक भी सके अंदर आ रहा है काफी बड़िया बात है बड़ यह जो ब्रेक इसकी और बेटर वह सकते थी वरना अगर यह चला गया तो दिक्कत ज्यादा हो जाएगी पिर आपको यह जो एक्जोष्ट काफी चोटा सा दिखता है बट इसकी फिनिश काफी अच्छी है यह सिल्वर कलर की फिनिश मैट के अंदर इसकी कलर फिनिश भी काफी ज़या अच आती है आप इसको seven step के ओपर adjust आराम से कर सकते हो यह चीज़े यहां की हो गई है इस तरह के सबाइक आप देखिए इस तरह की लगती है फिर अपन पीछे आते हैं तो यह पीछे के तरफ आपको कोई 17 इंचिज के रीम साज आती है 140 section का टायर आता है यह काफी बढ़िया बात है 140 60 r 17 इंचिज के है MRF के यहां पर आपको टायर अभी तक इसके अंदर इस्तमाल किये हैं काफी ज़्यादा बढ़िया यह लुक है टायर दे रहे है टायर के साथ में जो कॉंट्रास्ट आ रहा है क्या ही बता हूं कितना ज़्यादा बढ़िया लग रहा है यहां से इंडिकेटर भी आपको पी नीचे हैं बाकी नीचे हो सिंगल आपको कुछ ऐसा मामला मिलने वाला है और पीछी के तरफ जो अपना यह जो नंबर प्लेट के लाइट यह आपको एसी कुछ मिलती है लेट मिसी यह है अब हैलोगन तो यह गरम है यह बहुत ज्यादा जल्दी हो जाती है तो आब ही इतन तोनाचोटा साड़ी का ठीक है नॉम के इसाब से खाना पूति खर दी है बट अच्छा लग और ज्यादा चीजे इस्तमाल करते हैं ज्यादा मेटल करते तो पिछे से लुक है वह थोड़ा ज्यादा और खराब हो सकता था बड़ अच्छा है और यहां पर आपको यह वन डाउन फॉर आपका ट्रांश्मिशन मिल जाता है और अच्छी बात यहां पर यह कि आपको ट्रेक्शन कंट्रॉल की सुयुदा मिल जाती है सेंग्मेंट फॉर्स्ट मतलब 150 सिच के अंदर याप शायद आ गया है या फिर इसके बाद आएगा उसके अंदर आपको प्लेज की सुयुदा मिल जाती है मतलब ठीक है वह भी अच्छा काम करें बट इन्हों ने ट खाली खाली फिनिश मिलता है यहां पर कुछ ऐसा टेंक आता है टेंक के बारे में एक बात बता नहीं है वह आपको मैं थोड़ी देर बताऊंगा कि अच्छा ठीक बता ही देता हूं कि 12 लिटर का फ्यूल टेंक यह आता है दो लिटर रिजव आ जाता है बट जब बाइक को आ देखोगे इसको यहां से देखो तो साइड से आप बाइक देखोगे तो कुछ इस तरह की देखी कि टेंक वह ज्यादा डॉमिनेट इसके अंदर आपको मिलने वाला है थोड़ा प्रपोर्शन का दिक्कत है डिस प्रपोर्शन एट थोड़ा बहुत लगता है मुझे टेंक इसको देखो बोल नहीं पाऊंगा सच बात है तो आपको काम चला हो आपको यह क्वालिटी यहां पर मिलने वाली है पास है यहां पर इंटिग्रेट कर दिया गया यह काफी बढ़िया बात है यहां पर होता तो और ज्यादा बढ़िया होता बट यहां पर भी दिये दिया ह और यह बढ़िया काम उन्होंने किया देखो केबल से बिलकुल ऐसा एक्सपोजड नहीं दिख रही है यह पूरा एक यहां पे हब बना दिया है यहां से सारी सारी केबल वगरा सब चली जाती है यह बढ़िया बात है फिर आपको यहां पर हजार लाट को आपको मिसिंग मिलन इसे सोच समझ कि उन्होंने यह फिनिश यहां पर इस्तमाल की है बहुत ही बड़ा यह लगता है टैंक के ओपर यह आपको इगनिशन की जो की है वह आपको इस तरह की आती है वह मिल जाती है पिर जो स्क्रीन है यह बदल दिया यह बढ़िया वात है क्योंकि पूरानी वाले इतनी बेकाल लगती थी कि क्या बता हूं पूरा बाइक खराब कर देती थी तो सबसे पहले आपको यह उन हीमेह कर से फॉल करती यह है उर दे दिख जाती है थोड़ा सा आपको दिख नहीं पार होगा थोड़ा भार होता तो अच्छे से दिख पाता यह ट्रिप वगरा है और average speed वगर average mileage वगर आपको यहां पर बता देता है और बस simple सी सीज़े है reset करने की बाकी इसके अंदर Bluetooth की सुझदा आ जाती है तो जो वाइक कनेक्ट अप्लेकेशन आता है उससे आप थोड़ी बहुत चीज़े हैं यहां पर देख सकते हो अपने फोन के अंदर यहां का बड़ा सा आपको नाम आपको लिखा रहता है इंडिकेटर बगरा की आपको देखना चाहते हो तो इधर आता है यह बड़ीया बात में को यहां पर लगी है पिर आपको जो स्पूड़ेमेटर है इसकी जो क्वालिटी आप बताव कैसे लग रही है थोड़ा सा यह वाला पार थोड़ा सा फिलिमजी लग रहे हैं बाकी च्छुबाबी कोड़ी ककी दें अब कोड़ी काफिव बढ़िया है आप वील्स की देखो कि ईंजन की आसप्स की जिगह के वहां पर चापिछ यादा बढ़िया ऐस यह क्वालिटी टेखो पर फिली एक डेल काम के हीथी सारी बाइक्स का फिर ये जो वर्जन 3 है उसके अंदर आपको ये कलर आ जाता है फिर वर्जन 4 के अंदर एक आपको ये वाला कलर आने वाला है ग्लोसी ब्लैक के अंदर और इसके अंदर भी आपको रिम्स कुछ ऐसी आने वाली है उसके बाद में वर्जन 3 के अंदर आपको यह रेड़ कलर आता है यह मुझे बहुत ज्यादा पसंद आया था मैट के अंदर है और बहुत ज्यादा अच्छा लगता है अगें यह सेम कलर आपको यहां पर मिल जाएगा हजार लाट आजकर लोग थोड़ा सा डिमांड करते हैं वो दे दो तो बढ़िया है लोग खुश हो जाते हैं थोड़ा बस यह सारी चीजे थी अब बात करते हैं प्राइसिंग के तो जेपूर के अंदर ओन रोड इसकी प्राइस सली जाती है एक लाख साथ हजार उपए तो एक साथ और यह आपको प्राइसिंग कैसी लगी यह मुझे कमेंट सेक्शन के जरूर बताएगा बट अभी मैंने इसके टेस्टाइड के लिए बात की है तो वर्जन 3 जो है वो यहां पे टेस्टाइड के लिए वेलेबल है बट वर्जन 4 अभी नहीं है तो 2-3 दिन के अद परे में वीडियो के बारे में वह भी बताओ अगर कुछ भूल गया हो तो मुझे आप पूछ सकते हो वह मैं कमेंट सेक्शन में बताने की जरूर ट्राइग करूंगा और और आप हमेशा हेलमेट परनी है सीट बेल्ट परनी है और रात को लो भीम पर जरूर सलिए दन्यव झाल